विश्व ब्रामपन समास द्वारा दुर्ग में निश्वलक नेत्र जांश शीवीर का आयोजन किया गया दिसमें बड़ी संख्या में लोगों ने पहुँच कर इसका लाब उठाया विश्व ब्रामपन समास द्वारा MGM नेत्र संस्थान रायपूर एवं जन समरपन सेवा संस्थान के संयुक्त तत्वाधान में रविवार को दुर्ग के सत्ती चवरा स्री कृष्ण भवन में एक दिवसी निशुलक नेत्र रोग निदान एवं मोतिया बिन जांश एवं ने बेत्रीन चिकित्सकों द्वारा शिवीर में पहुंचा गया आम नागरिकों की नेत्र जांच एबं उपचार कर परामश दिया गया एस अवसर पर विश्व ब्रामपन समाच की महिला अध्यक्च और समाच के पदाधिकारियों ने अपने प्रतिक्रिया दी आप में अपने पंजियान की अधार पर क्रमवार सबकों बेजा जा रहा है जिसका छोट ड्रीटमेंट है उनको तत्काल सवीदा देते हुए उनका जाच करके उनको चस्मा का वितरन किया जा रहा है जिनके में थोड़ा भी डिपकल्ट फोड़ा सा असानी से नहीं जिनका केस सॉल हो रहा है उनको गाड़ी के मात्यम से जो की MGM हस्पिटल राइपूर के डाक्टर आया है उनकी बस भी आई है उस बस में बैठा कर उनका ट्रीटमेंट कराया जा रहा है और इसके बाद भी अगर उनका ट्रीटमेंट सही नहीं हो रहा है तो उनको निसलक सुईदा के लाब ले सकेंगे ऐसा हमारा प्रयास है और आगे भी इस तरीके का आयोज़न सहर में आयोजित जन समरपण सेव संस्था विश्वब्रह्मन समाण आयोजित करेगा जिस परë जादा से जौदा लोगों को लाब ले सके और जादा से जादा लोगों को हो रही परसानी से मुक्ति मिल सके नेत्र सेवा रोका है आयोजन इसमें ना विश्वे प्राह्मान समाज और जन समर्पन संस्था वाले दोनों मिलकर इस प्रोग्राम को कर रहे हैं और इसमें अब तक के 200 और 200 लोग आ चुके हैं उन्होंने अपना चेक-प भी कराया है और इ हस्पिटल राइपूर से आज 20 ब्राह्मन महासभा एवं द्रुग की जन समर्पन सेवा संस्था के दोरा विशाल नेत्र सिविर का आईजन किया गया है और अभी तक लगबग 200 मरीजों के दोरा इसमें जाचेव उप्चार के लिए डक्टरों के दोरा इनको सला दी गई है जो भी मरीज मानलो किसी को मोतिया बिंद है उसका भी यहां से वहां उनको ले जाएगी हो और उनका निसुल की लाज कराया जाएगा इसमें दोड़ाइसो लोगों ने आभी तक सिवीर में अपना योगदान भी दिया है और लोग आए हैं जिसमें उनको फ्री में चश्मा भी दे रहे हैं दवा भी दे रहे हैं और डॉक्टर्स भी हमारे हैं बहुत अच्छे आए हुए हैं जिनकी तरफ से यह प्रोग्राम ग्रैंड एशियन न्यूस के लिए दुर्ग से नसीम फारुकी की रिपोर्ट